रूस के रक्षा मंत्रालय ने घोषणा की है कि यूक्रेन में फंसे लोगों को निकालने के लिए मारियोपोल और वोल्नोवाखा शहरों में आज से मानवीय गलियारे खोले जाएँगे। विधानसभा के बजट सत्र के लिए ऑनलाइन प्रश्न और उत्तर प्राप्त करने की व्यवस्था की गई, विधानसभा अध्यक्ष ने बताया। भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया स्कीम के तहत छत्तीसगढ़ में सात खेल इंडिया केंद्रों की स्थापना को मंजूरी दी। और सीआईएसएफ के स्थापना दिवस के मौके पर भिलाई में विशेष कार्यक्रम का आयोजन, अत्याधुनिक उपकरणों का किया गया प्रदर्शन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मनीष अहलूवालिया और अब समाचार विस्तार से। रूस के रक्षा मंत्रालय ने घोषणा की है कि यूक्रेन में फंसे लोगों को निकालने के लिए मारियुपोल और वोल्नोवाखा शहरों में आज से मानवीय गलियारे खोले जाएँगे। रूस के रक्षा मंत्रालय ने एक बयान में कहा है कि यूक्रेन के सुरक्षा बलों के साथ दक्षिण पूर्व में रणनीतिक बंदरगाह मारियुपोल और देश के पूर्वी शहर वोल्नोवाखा से नागरिकों को निकालने पर सहमति बन गई है। यूक्रेन के सुरक्षा बलों की ओर से इस बात की कोई पुष्टि नहीं हुई है कि यह निकासी मार्ग कब तक खुले रहेंगे। इससे पहले यूक्रेन की सुरक्षा परिषद के प्रमुख ने बच्चों, महिलाओं और बुजुर्गों को लड़ाई से बचाने के लिए मानवीय गलियारे बनाने की रूस से मांग की थी। वहीं ऑपरेशन गंगा के तहत संकटग्रस्त यूक्रेन से अब तक 11,000 से अधिक भारतीय नागरिकों को निकाल लिया गया है। ये अभियान लगातार जारी है। वायुसेना के तीन सी सत्रह विमान यूक्रेन के पड़ोसी देशों रोमानिया, पोलैंड और स्लोवाकिया से छह सौ उनतीस भारतीय विद्यार्थियों को लेकर आज तड़के दिल्ली के निकट हिंडन वायुसेना केंद्र पहुँचे। रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने यूक्रेन से सुरक्षित निकाले गए विद्यार्थियों की अगुवानी की। श्री भट्ट ने कहा कि युवा और साहसी विद्यार्थियों के चेहरों पर खुशी और राहत देखकर उन्हें प्रसन्नता हुई है।
आज सवेरे एक ट्वीट में विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने ऑपरेशन गंगा के लिए लगातार समर्थन देने के लिए भारतीय मिशन, विदेशी सरकार और स्वयंसेवकों को धन्यवाद ज्ञापित किया। इससे पहले कल विदेश मंत्रालय ने बताया कि अब तक बीस हजार से अधिक भारतीयों ने यूक्रेन की सीमा छोड़ दी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 18 उड़ानों से लगभग 4000 भारतीय स्वदेश लौटे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि अब तक यूक्रेन के पड़ोसी देशों से कुल 48 उड़ानें भारत लौटी हैं। श्री बागची ने विश्वास दिलाया कि यूक्रेन से हर भारतीय को सुरक्षित निकाले जाने तक ये अभियान जारी रहेगा। प्रदेश में 7 मार्च से शुरू होने वाले विधानसभा के बजट सत्र के लिए पहली बार ऑनलाइन प्रश्न और उत्तर प्राप्त करने की व्यवस्था शुरू की गई है। ये जानकारी राज्य विधानसभा के अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने आज विधानसभा परिसर में आयोजित एक पत्रकार वार्ता में दी। उन्होंने बताया कि विधानसभा के इस बजट सत्र में पहली बार प्रश्नों की सूचनाएँ ऑनलाइन ली गई हैं।
इस बार विधानसभा में हमने एक नई शुरुआत की है कि प्रश्न को ऑनलाइन मंगाए थे और उनके उत्तर भी हमने ऑनलाइन प्राप्त किया और मुद्रण के लिए भी भेजा गया तो ऑनलाइन भेजा गया। ये पहला प्रयास था और इसमें हमें काफ़ी सफलता मिली। विधायकों ने भी इसमें अपना पूरा योगदान दिखाया। शुरू शुरू में थोड़ा सा कष्ट हुआ, मगर उनको जब हम थोड़ा प्रशिक्षण दिए उनके लोगों को तो इसमें हमें सफलता मिल गई। और मुझे कहने में खुशी है, आपको बताने में खुशी है कि सोलह सौ बयासी प्रश्न आए हैं इस बार। उसमें से चौदह सौ निन्यानवे प्रश्न की सूचनाएँ ऑनलाइन प्राप्त हुई।
डॉक्टर महंत ने यह भी बताया कि इस बजट सत्र के लिए कुल सोलह प्रश्न प्राप्त हुए हैं।
से अभी तक एकमात्र विधेयक आया है जिसका नाम है छत्तीसगढ़ अनधिकृत विकास का नियमितीकरण संशोधन विधेयक। एक ही विधेयक आप आया है, अब हो सकता है समय रहते और आ जाए। यही सूचना देने के लिए आप सबको हमने आज आमंत्रित किया है और आप सब आए, यहाँ आए हैं, उसके लिए मैं आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ।
हमने विशेष रूप से माननीय गुरमुख सिंह जी होरा जी को आमंत्रित कर लिया था आज के इस विमोचन कार्यक्रम में, और हमारे सुभाष धुप्पड़ भाई जो प्राधिकरण के सदस्य हैं वो भी यहाँ हमारे बुलावे पर उपस्थित हैं, उनको भी धन्यवाद देता हूँ। आप सबको विशेष रूप से धन्यवाद और आपसे अपेक्षा है कि विधानसभा की कार्रवाई आप पूरी तरीके से आम लोगों तक पहुंचाने में मदद करेंगे। हमारे कर्मचारी, अधिकारी सब आपके इच्छा अनुसार बेहतर ढंग से काम करेंगे, ऐसी मेरी आशा है। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।
डॉक्टर महंत की उपस्थिति में ही आज विधानसभा के इस वर्ष के कैलेंडर का विमोचन भी किया गया। भारतीय खेल प्राधिकरण ने खेलो इंडिया स्कीम के तहत छत्तीसगढ़ में सात खेल इंडिया केंद्रों की स्थापना को मंजूरी दे दी है। ये सात केंद्र अलग-अलग जिलों में एक-एक खेल के लिए खोले जाएँगे। भारतीय खेल प्राधिकरण द्वारा आर्चरी और हॉकी के लिए दो-दो केंद्रों, वॉलीबॉल, मलखंब और फुटबॉल के लिए एक-एक केंद्र की मंजूरी दी गई है। इन केंद्रों में संबंधित खेलों के छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों का चयन कर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कोचों के द्वारा उन्हें प्रशिक्षण दिया जाएगा। इन केंद्रों की स्थापना के लिए भारतीय खेल प्राधिकरण वित्तीय सहायता भी प्रदान करेगा। राज्य सरकार के प्रस्ताव पर प्राधिकरण ने यह मंजूरी दी है। प्रस्ताव के अनुसार बिलासपुर के शिवतराई और बीजापुर में तीरंदाजी सेंटर है, राजनांदगांव और जशपुर में हॉकी सेंटर, गरियाबंद में वॉलीबॉल सेंटर, नारायणपुर में मलखंब सेंटर और सरगुजा में फुटबॉल खेल सेंटर स्थापित किया जाएगा। प्रत्येक खेल के स्थानीय सीनियर खिलाड़ियों को सेंटर से जोड़ा जाएगा। उन्हें प्रशिक्षक के रूप में कार्य करने के लिए मानदेय भी दिया जाएगा। सभी खेलो इंडिया सेंटर्स में बालक और बालिका खिलाड़ियों का बराबर प्रतिनिधित्व भी सुनिश्चित किया जाएगा। इन सेंटर्स को भारतीय खेल प्राधिकरण के पोर्टल में पंजीकृत किया जाएगा। गरियाबंद में वॉलीबॉल सेंटर शुरू होने की मंजूरी से स्थानीय लोग काफी खुश हैं। वहीं जनप्रतिनिधियों ने भी केंद्र सरकार के इस फैसले का स्वागत किया। गरियाबंद नगर पालिका अध्यक्ष गफ्फार मेमन और खेल प्रशिक्षक सूरज महानिक के साथ ही खिलाड़ियों ने भी कहा कि इस सेंटर के खुलने से खिलाड़ियों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी पहचान बनाने में मदद मिलेगी।
खेलो इंडिया के लिए वॉलीबॉल एकेडमी का यहाँ पर ट्रेनिंग सेंटर का सौगात मिली है। इसके लिए मैं नरेंद्र मोदी जी और अनुराग ठाकुर जी खेल मंत्री को बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ और गरियाबंद की जनता की तरफ से उनकी उनका आभारी हूँ, जिन्होंने आदिवासी अंचल में हम लोगों को एक बहुत अच्छी सौगात दी है।
छत्तीसगढ़ राज्य में से एक है गरियाबंद को जो वॉलीबॉल सेंटर मिला है ट्रेनिंग का, उसमें खिलाड़ियों को काफ़ी लाभ मिलेगा, क्योंकि पहले सुविधाओं से हमारे खिलाड़ी वंचित थे, आज हमारे खिलाड़ी इन सुविधाओं से रूबरू होंगे, नए कोचेस आएंगे, नए तकनीक मिलेंगे, इससे वॉलीबॉल बहुत ऊंचाइयों को छुएगा।
यहाँ नया कोर्ट मतलब खेलो इंडिया का संस्था खुलने वाला है और ये बहुत गर्व की बात है हमारे गरियाबंद के लिए। पहले हम नेट खुद ही लगाते थे, ग्राउंड खुद ही साफ करते थे, अब हम लोग को इंडोर में खेलने का मौका मिल पाएगा।
वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी सात खेलो इंडिया केंद्र की मंजूरी मिलने पर प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा है कि छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों को अपनी खेल प्रतिभा को निखारने का अच्छा मौका मिलेगा। आने वाले समय में ये खिलाड़ी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रदेश और देश का नाम रोशन कर सकेंगे। और समाचार का सिलसिला आगे भी जारी रखेंगे। फिलहाल लेते हैं एक छोटा सा विराम।
Come on boys, let's go practice.
अरे रुक यार, मेरे बैंक अकाउंट में गलत एंट्री का प्रॉब्लम हो गया।
अरे तो बैंक को कंप्लेन करना।
बैंक को लिखे एक महीना हो गया है, बट वो गुगली पे गुगली डाले जा रहा है।
तो आरबीआई के बैंकिंग लोकपाल को इन्फॉर्म करो।
रुक, मैं समझाता हूँ। जैसे क्रिकेट में थर्ड अंपायर, वैसे ही आरबीआई का बैंकिंग ऑम्बुड्समैन। आरबीआई कहता है अगर बैंक आपकी कंप्लेंट को एक महीने में नहीं सुलझाता तो आप आरबीआई के कंप्लेंट मैनेजमेंट सिस्टम पर ऑनलाइन कंप्लेंट कर सकते हैं। ये आरबीआई का आसान तरीका है आपकी कंप्लेंट सुलझाने का, और वो भी फ्री।
आरबीआई कहता है जानकार बनिए, सतर्क रहिए।
ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है आपका दूरदर्शन समाचार में। भाजपा की प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी और राष्ट्रीय सह संगठन मंत्री शिव प्रकाश ने अपने रायपुर प्रवास के दौरान कल पार्टी मुख्यालय में भाजपा पदाधिकारियों की महत्वपूर्ण बैठकें ली हैं। इस मौके पर डी पुरंदेश्वरी ने कहा कि राज्य की भूपेश सरकार की विफल कार्यनीति की वजह से आम लोगों में आक्रोश है। उन्होंने कहा कि सरकार की नाकामयाबी को लेकर जन जन तक पहुंचा जाएगा। वहीं पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष डॉक्टर रमन सिंह ने बताया कि पार्टी के वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में आगामी विधानसभा चुनाव की तैयारियों पर चर्चा की जा रही है। चुनाव को लेकर रणनीति तय की जाएगी और सभी विधानसभा क्षेत्रों में पार्टी नेता केंद्र सरकार की उपलब्धियों का प्रचार प्रसार करेंगे। साथ ही राज्य की भूपेश सरकार की नाकामियां भी उजागर की जाएंगी।
महत्वपूर्ण समय है कि सात तारीख से छत्तीसगढ़ के विधानसभा की बैठक भी हो रही है और इस सरकार के तीन साल से ऊपर कार्यकाल भी पूरे हो रहे हैं। आ, मुझे लगता है कि आज यदि हमारे राष्ट्रीय संगठन सह प्रभारी श्री शिव प्रकाश जी की उपस्थिति है, माननीय छत्तीसगढ़ के प्रभारी पुरंदेश्वरी जी की उपस्थिति है, तो तीन महत्वपूर्ण अलग-अलग विषयों पर बातचीत होगी, तीन अलग-अलग सत्रों में।
पहला सत्र माननीय विधायकों के साथ बातचीत और चर्चा होगी और उसके बाद दूसरे सत्र में सांसदों के साथ बातचीत होगी और फिर तीसरे सत्र में कोर ग्रुप में होगी, जिस तीनों बैठकों का मूल विषय यही है कि हमारी जो रणनीति है, हमारी जो कार्य पद्धति है, हम नीचे बूथ स्तर तक कार्यकर्ताओं को मोबिलाइज करने की दृष्टि से प्रदेश अध्यक्ष से लेकर बूथ अध्यक्ष तक, राष्ट्रीय पदाधिकारी से लेकर सारे विधायक, सांसद, संगठन के सारे पदाधिकारी उस दिशा में काम करेंगे और बूथों में भी समय देने का काम करेंगे।
पत्रकारों से बात करते हुए डॉक्टर सिंह ने संगठन में बदलाव की संभावना से इनकार किया। उन्होंने कहा कि संगठन को गतिशील किया जा रहा है। भाजपा की प्रदेश प्रभारी डी पुरंदेश्वरी आज भी पार्टी नेताओं से चर्चा कर रही हैं। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ का आज तिरपनवां स्थापना दिवस है। इस मौके पर छत्तीसगढ़ सहित पूरे देश में विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इस्पात नगरी भिलाई में आयोजित समारोह में भिलाई इस्पात संयंत्र के डायरेक्टर इंचार्ज अनिर्बान दासगुप्ता मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित थे। इस अवसर पर श्री दासगुप्ता ने सीआईएसएफ के मार्च का निरीक्षण कर परेड की सलामी ली। उन्होंने कहा कि रावघाट परियोजना पूरी होने पर संयंत्र में उत्पादन और अधिक बढ़ सकेगा।
बल है वो एक ही जगह बैठ के पूरे कारखाने का निरीक्षण कर पाएँगे। अच्छा, जहाँ पर आदमी जाना मुश्किल है, ऊपर में, छत में, चिमनी में, वहाँ पर वहाँ का भी फोटो लेके वहाँ पर भी यदि कोई कमियाँ हैं वो भी दिखेंगे। अच्छा, इंफ्रारेड में रात के अंधेरे में दिखेगा और यदि कोई संदिग्ध व्यक्ति या कोई गतिविधियाँ पाई जाती हैं, ड्रोन में देख के सीआईएसएफ की जो क्विक रिस्पांस टीम है वो ऑटो बहुत ही जल्दी वहाँ पहुँच सकती है, क्योंकि इतना बड़ा कारखाना है, इसको हर समय जो निगरानी में रखना मैनुअल मोड पे ये असंभव सा है। सो ये ड्रोन इस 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 कार्य में काफ़ी सहायता करेगी।
समारोह में जवानों ने वेपन हैंडलिंग और ड्रोन का प्रदर्शन भी किया। साथ ही श्वान दस्ता भी लोगों के आकर्षण का केंद्र रहा।
उपकरण की मदद से भिलाई इस्पात संयंत्र की सुरक्षा को और भी मजबूत किया जा रहा है।
गौरतलब है कि सीआईएसएफ सशस्त्र बल के रूप में देश के तीन सौ तिरपन महत्वपूर्ण प्रतिष्ठानों को सुरक्षा प्रदान कर रहा है। साथ ही करीब 104 पीएसयू को अपनी अग्निशमन सेवाएँ भी उपलब्ध करा रहा है। देश में अब तक 178 करोड़ 55 लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के अनुसार कल 24 लाख बासठ हजार से अधिक टीके लगाए गए। कल ग्यारह हजार से अधिक लोग संक्रमण से मुक्त हुए, जबकि 5,921 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। अभी तिरसठ संक्रमितों का उपचार चल रहा है। देश में अब तक चार करोड़ तेईस लाख से अधिक लोग कोविड से मुक्त हो चुके हैं। स्वस्थ होने की दर इस समय अट्ठानवे दशमलव छह पांच प्रतिशत है। मंत्रालय के अनुसार देश में अब तक 77 करोड़ 19 लाख से अधिक कोविड जांच की जा चुकी है। कल नौ लाख चालीस हजार से अधिक नमूनों की जांच भी की गई। इधर छत्तीसगढ़ में कोरोना मरीजों के स्वस्थ होने और रोज कम संख्या में नए मरीज मिलने के कारण सक्रिय मामलों की संख्या घट रही है। सुकमा जिले में अभी कोरोना का एक भी सक्रिय मरीज नहीं है। प्रदेश में कोरोना संक्रमण की दर घटकर अब शून्य दशमलव चार नौ प्रतिशत पर पहुंच गई है। राज्य के सात जिलों में कल कोरोना का कोई नया मामला सामने नहीं आया। इस दिन प्रदेश भर में हुए 21,906 सैंपलों की जांच में 107 व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। इस समय प्रदेश में 888 सक्रिय मामले हैं। वहीं कल कोरोना से किसी की भी मृत्यु नहीं हुई है। ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर और स्पिन के जादूगर के नाम से मशहूर शेन वॉर्न का कल थाईलैंड में निधन हो गया। वे बावन वर्ष के थे। उनकी मृत्यु दिल का दौरा पड़ने से हुई, ऐसी आशंका जताई जा रही है। वॉर्न ने 145 टेस्ट मैच में 708 विकेट लिए। उन्होंने एक दिवसीय क्रिकेट में दो सौ तिरानवे विकेट लिए। वे ऑस्ट्रेलिया की ओर से सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज थे। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।